Lara Goodall South Africa महिला क्रिकेट टीम में एक बैटर यानी बल्लेबाजी की भूमिका निभाती हैं। इन्होंने मार्च दो हज़ार सोलह से अपने देश के लिए इंटरनेशनल लेवल पर क्रिकेट खेलना शुरू किया। तो आइए जानते हैं इनके बारे में इनके जीवन परिचय के साथ। Lara Goodall का जन्म छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में हुआ। ये एक बाएं हाथ की बैटर और दाएं हाथ की मीडियम पेस बॉलर है। टीम में इनकी मुख्य भूमिका एक बैटर यानी बल्लेबाजी की होती है और इनकी जर्सी नंबर है छब्बीस। Lara Goodall की कैप नंबर यानी इनका देश के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पदार्पण नंबर टी ट्वेंटी I में इनकी कैप नंबर है बयालीस। इन्होंने अपना पहला ट्वेंटी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच छह मार्च दो हज़ार सोलह को वेस्टइंडीज के खिलाफ खेला और वनडे में इनकी कैप नंबर है छिहत्तर। इन्होंने अपना पहला वनडे इंटरनेशनल मैच नौ अगस्त दो हज़ार सोलह को आयरलैंड के खिलाफ खेला और टेस्ट में इनकी कैप नंबर है साठ। इन्होंने अपना पहला टेस्ट इंटरनेशनल मैच सत्ताईस जून दो हज़ार बाईस को इंग्लैंड के खिलाफ खेला। और Lara Goodall डोमेस्टिक लेवल और फ्रेंचाइजी क्रिकेट में वेस्टर्न प्रोविंस टीम से खेलती है। इन्होंने बचपन से अपने बड़े भाई के साथ क्रिकेट खेला और अपने भाई से क्रिकेट खेलना सीखा। साथ में ये फुटबॉल भी खेलती थी। हाई स्कूल से इन्होंने क्रिकेट को सीरियसली लिया और अपना पूरा फोकस क्रिकेट पे किया। शुरू में एक महिला होने की वजह से कई कठिनाइयों का सामना इन्हें करना पड़ा, लेकिन आज एक सफल क्रिकेटर बन चुकी है। फरवरी दो हज़ार उन्नीस में दक्षिण अफ्रीका क्रिकेट ने इन्हें दो हज़ार उन्नीस के लिए पावरेड वुमेन नेशनल एकेडमी में खिलाड़ियों में और सितंबर दो हज़ार उन्नीस में दक्षिण अफ्रीका में महिला टी ट्वेंटी सुपर लीग के उद्घाटन संस्करण के लिए इन्हें टीम में शामिल किया गया। और तेईस जुलाई दो हज़ार बीस को इंग्लैंड दौरे से पहले प्रिटोरिया में प्रैक्टिस शुरू करने के लिए दक्षिण अफ्रीका की चौबीस महिला टीम में नामित किया गया। फिर न्यूजीलैंड में दो हज़ार बाईस महिला क्रिकेट विश्व कप के लिए और इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट टीम में Lara Goodall को टीम में शामिल किया गया और इंग्लैंड के खिलाफ इन्होंने सत्ताईस जून दो हज़ार बाईस को अपना टेस्ट डेब्यू किया। और इंग्लैंड में दो हज़ार बाईस राष्ट्रमंडल खेलों में क्रिकेट टूर्नामेंट के लिए भी इन्हें दक्षिण अफ्रीका की टीम में नामित किया गया। तो हम Lara Goodall के उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं और चाहते हैं कि ये इससे भी और अच्छा क्रिकेट खेलें और अपना और अपने परिवार का नाम रोशन करें। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।
यह चैनल वीडियो केवल मनोरंजन और सामान्य जानकारी के लिए बनाया गया है। इसका उद्देश्य किसी को नुकसान पहुंचाना नहीं है। हर वीडियो कड़ी मेहनत, लगन और सच्चे मन से बनाई गई है। सभी डेटा सामग्री का उपयोग यूट्यूब दिशा निर्देशों के अनुसार किया गया है। यदि किसी का मानना कि किसी भी कॉपीराइट सामग्री का अनाधिकृत तरीके से उपयोग किया गया है तो कृपया हमसे team nation Tamasha at Gmail dot com पर संपर्क करें। धन्यवाद।